इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे बिग बैश के दोस्तों होने वाले आज के फर्स्ट मैच के बारे में। आज के दिन दोस्तों ध्यान रखना, बिग बैश में टोटल दो मैच रहेगा, जिसका दोस्तों फर्स्ट मैच जो है वो आपका खेला जाएगा हॉर्बर्ट हॉरिकेन्स और दोस्तों सिडनी थंडर के बीच में। सबसे पहले ना दोस्तों यार आप लोगों को happy new year. I know अभी तो यार हैप्पी न्यू ईयर नहीं है क्योंकि ये वीडियो दोस्तों मैं आज ही अपलोड कर दूंगा, लेकिन क्योंकि ये मैच दोस्तों कल है तो जो भी भाई लोग कल वीडियो देखेंगे तो आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर। फोड़ दो इस साल, तबाही मचा दो और गॉड ब्लेस you, ठीक ना दोस्तों। चलिए अब बात कर लेते हैं मैच पे, थोड़ा फोकस कर ले। तो सबसे पहले देख लेते हैं यार दोनों टीमों का हेड टू हेड रिकॉर्ड कैसा है, कौन सी टीम दोस्तों स्ट्रांग है, किस टीम को आपको ज़्यादा फेवर करना है, किस टीम को कम फेवर करना है। तो बात कर ले दोनों टीमों का दोस्तों हेड टू हेड रिकॉर्ड, तो दोनों के बीच में ना उन्नीस मैच हुए हैं पूरे बिग बैश हिस्ट्री में, जहां पे ग्यारह मैच दोस्तों हॉर्बर्ट की टीम ने विन किया है और दोस्तों आठ मैच ना सिडनी थंडर ने विन किया है। तो यहाँ पे एडवांटेज किसको मिल रहा है दोस्तों, तो हॉर्बर्ट की टीम को। ये हो गया दोस्तों हिस्ट्री। बात कर ले प्रेजेंट कैसा रहा है दोनों टीमों का, तो दोनों टीमों का हम लोग यदि लास्ट पांच मैच देखें तो हॉर्बर्ट की टीम ने लास्ट पांच मैचों में दोस्तों तीन मैच विन किया है, दो मैच इनका लॉस रहा है। सिडनी थंडर की टीम ने दोस्तों लास्ट पांच मैच में इन्होंने भी दोस्तों ध्यान रखना टोटल तीन मैच विन किया है, एक मैच इनका बारिश की वजह से रद्द चला गया था और एक मैच इनका लॉस रहा है। तो दोनों टीम यार अच्छी ही कर रही है, मैं ख़राब नहीं बोलूँगा। अब बात कर ले, चलो यार ये तो बात हो गया पहले, आज क्या करना है। मैं दोस्तों एडवांटेज जानते हो हॉर्बर्ट को ही दे रहा हूँ। उसका रीज़न क्या है ना दोस्तों, सिडनी थंडर की जो टीम है ना अच्छी टीम है, लेकिन इनके पास ना मैच विनर का कमी है। यदि आप गिने चुने देखोगे तो इनके पास एक से दो ही मैच विनर है, जो मैं आगे बताऊंगा वीडियो में। और हॉर्बर्ट टीम के पास दोस्तों इस मैच में टोटल चार मैच विनर है जिन पे आप भरोसा कर सकते हो यार ये बेस्ट करके जाएगा, तो इसलिए मैं हॉर्बर्ट को थोड़ा सा ज़्यादा फेवर कर रहा हूँ। ये बात हो गया दोस्तों दोनों टीमों का हेड टू हेड का। अब बात कर ले पिच, इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट दोस्तों, क्योंकि अभी तक दो मैच मैंने कवर किया है बीबीएल में, दोनों मैच में पिच का जो मैंने आपको पिच रिपोर्ट बताया था दोनों ही परफेक्ट रहा। अब इस मैच का बात करें तो देखो दोस्तों यहाँ पर ना बैलेंस विकेट रहता है, बैलेंस ही रहता है दोस्तों, आपको हाई स्कोरिंग यहाँ पे मैच नहीं होता है और लो स्कोरिंग भी दोस्तों मैच यहाँ पे नहीं होता है। एवरेज स्कोर दोस्तों इस ग्राउंड का जो रहने वाला है इस मैच में वो आपका एक सौ साठ और एक सौ अस्सी के बीच में रहेगा। ये मैं कंफर्म इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि रिकॉर्ड देखो, ठीक ना, मैं रिकॉर्ड वाइज बताता हूँ। एक सौ पचास के नीचे दोस्तों यहाँ पे अभी तक टोटल बीबीएल में देखो तो पंद्रह बार लगे हैं, ठीक ना। वहीं दोस्तों एक सौ पचास और दोस्तों एक सौ अस्सी के बीच में ना यहाँ पे जानते हो दोस्तों टोटल बिग बैल में कितने रन लगे, टोटल दोस्तों छत्तीस लगे, छत्तीस मैच में सेम यही एवरेज स्कोर रहा है। और एक सौ नब्बे से दोस्तों ऊपर यहाँ पे सिर्फ आठ बार लगे, तो आप इससे भी अंदाजा लगा सकते हो एवरेज स्कोर दोस्तों आपका क्या बन रहा है, ठीक ना।
चलिए ये हो गया दोस्तों एवरेज स्कोर। बात कर ले यहाँ पे ज़्यादा स्पिनर को हेल्प है या फास्ट बॉलर, इंपॉर्टेंट चीज़ है ये भी। तो देखो दोस्तों यहाँ पर ना एक चीज़ ध्यान रखना, टोटल लास्ट दो मैच ही हम लोग देख ले तो लास्ट दो मैच में 21 विकेट गिरे हैं, जिसमें दोस्तों 13 विकेट फास्ट बॉलर को मिले हैं और 8 विकेट दोस्तों स्पिनर को मिले हैं। That means यहाँ पे स्पिनर पीछे नहीं हटते, स्पिनर को विकेट मिलता है। और इस मैच में दोस्तों मैं आगे आपको दो ट्रम्प कार्ड स्पिनर शेयर करूंगा, जिसमें एक तो यार डेफिनेटली ट्रम्प कार्ड है क्योंकि उनका सिलेक्शन कम है, लेकिन एटलीस्ट वो दो विकेट इस मैच में लेके जा सकते हैं। कौन है मैं आगे आपको बॉलिंग सेक्शन में बताऊंगा, ठीक। ये टोटल क्लियर हो गया दोस्तों। और अब हम लोग फोकस करते हैं कॉम्बिनेशन पे, यार किस प्लेयर को रखना है, किस ग्यारह प्लेयर को अपने टीम में रखना है। वीडियो में दोस्तों आगे बढ़ने से पहले एक और चीज़, I hope आप लोगों ने यार टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लिया होगा, नहीं किया दोस्तों कर लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि जो भी चेंजेस करना होगा टॉस और पिच को ध्यान में रखते हुए फाइनल टीम में, तो वो मैं आपको फिर से टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, तो ज्वाइन कर लीजिएगा। इसका लिंक आपको नीचे ही डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। अब चलिए फोकस करते हैं हम लोग अपना कॉम्बिनेशन पे। स्टार्ट करते हैं वीडियो विकेट कीपिंग सेक्शन से। यहाँ पे आपको दो बेस्ट ऑप्शन है, सी बैनक्रॉफ्ट और एम वेड। अब देखो दोस्तों बैनक्रॉफ्ट का बात करें तो रिसेंट मैचों में इनका यार बहुत ही कमाल का परफॉर्मेंस गया है। यदि आप लास्ट मैच सिर्फ हटा दो तो जितना मैच इन्होंने खेला है सभी मैच में इसने गर्दा परफॉर्मेंस किया है। लेकिन जानते हो मैं एक और चीज़ आपके साथ शेयर करता हूँ, बैनक्रॉफ्ट का दोस्तों जो रिकॉर्ड है ना, ये सिडनी थंडर के अगेंस्ट बहुत ख़राब है और इस वेन्यू पे, that means इस पिच पे भी रिकॉर्ड इनका बहुत ख़राब है। सिलेक्शन हाई है, मैं रख जरूर रहा हूँ, लेकिन ध्यान रखना ड्रॉप आप कर सकते हो। क्यों? क्योंकि हेड टू हेड रिकॉर्ड ख़राब है, वेन्यू पे रिकॉर्ड ख़राब है। मैं बस इसलिए रखा हूँ क्योंकि इन्होंने रिसेंट मैचों में अच्छा परफॉर्मेंस किया है, लेकिन हम लोग रिस्क ले सकते हैं, ठीक ना, ये चीज़ का ध्यान रखना है। मैथ्यू वेड पे मैं आपको नहीं बोलूँगा रिस्क लेने के लिए, ये आपको टीम में होना ही है, क्योंकि भाई का हेड टू हेड रिकॉर्ड तो नेक्स्ट लेवल है यार, पचास से ऊपर का एवरेज है। इस वेन्यू पे भाई का साठ से ऊपर का एवरेज है, कतई ड्रॉप नहीं करना है, ठीक ना। इनके साथ आपको कोई छेड़खानी नहीं करना है। हाँ, बैनक्रॉफ्ट के साथ आप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। नीचे से ये दो प्लेयर को हटा ही दो। आ जाइए दोस्तों direct batting section. Batting section में ओ डेविल्स खराब प्लेयर नहीं है, लेकिन इस वेन्यू पे भाई का बहुत अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा है। ये चीज़ हम लोग इस बीबीएल में भी देख रहे हैं और हिस्ट्री भी दोस्तों यही कहता है। और हेड टू हेड रिकॉर्ड भी दोस्तों इनका उन्नीस का एवरेज है, तो मैं अभी इनको नहीं रख रहा हूँ। ओके, मैं रखूंगा नीचे से दोस्तों एम राइट, मेरे टीम में होने चाहिए, आपके भी टीम में होने चाहिए, प्लीज़ मत हटाना।
दो मैच खेले और क्या भाई ने फोड़ा है, दो मैच में ना भाई ने आपको 79 के एवरेज से फैंटेसी पॉइंट दिए हैं। That means एक मैच में आपको 79 फैंटेसी पॉइंट दे रहे हैं। टॉप ऑर्डर में बैटिंग करेंगे, फोर के रखते हैं। ए हेल्स रिकॉर्ड दोस्तों इनका ध्यान रखना, एवरेज है हेड टू हेड में बहुत अच्छा दोस्तों ये परफॉर्मेंस नहीं करते हैं हॉर्बर्ट के अगेंस्ट, लेकिन मैं बस इसलिए रख रहा हूँ क्योंकि इस वेन्यू पे ठीक ठाक रिकॉर्ड है और रिसेंट मैचों में ठीक स्कोर कर रहे हैं। एटलीस्ट मैं उम्मीद करता हूँ कि यार 25 से 30 रन तो जरूर करके जाए, इसलिए मैंने इनको बैक किया है। लेकिन इस मैच में आप इन पे भी रिस्क ले सकते हो ड्रॉप करके। नीचे दोस्तों एरोज लास्ट मैच में बहुत बढ़िया कर गए, क्यों? क्योंकि दोस्तों स्टार्टिंग में ना सिडनी थंडर का विकेट गिर गया था और इनको बहुत अच्छा खासा बॉल मिल गया खेलने के लिए और स्कोर कर गए। और इस मैच में भी दोस्तों आप इनको सेम इसी तरह से ना ध्यान रखना ट्राई कर सकते हो। यदि आप दोस्तों हेल्स को नहीं रख रहे हो ना तो ए रोज को ट्राई कर सकते हो, यदि आप दोस्तों सी बैनक्रॉफ्ट को नहीं रख रहे हो तो ए रोज को रख सकते हो। ये रोटेशन ध्यान रखना, लास्ट मैच में जोन भाइयों ने ये चीज़ किया होगा उन्हीं का dream11 team निकला होगा, ठीक ना। तो इस टाइप का रोटेशन ध्यान रखना होता है। सी वेल धांसू प्लेयर है, ओपन बैटिंग करेगा, हार्ड हिटर है, हिट एंड मिस टाइप के प्लेयर है, रिकॉर्ड एवरेज है, इस वेन्यू पे ऐसे कुछ खास इन्होंने नहीं किया है। मैं अभी इनको बैक नहीं कर रहा हूँ, बट आप ट्राई कर सकते हो क्योंकि ओपन बैटिंग करते हैं, सिलेक्शन कम जा रहा है। नीचे से एक नाम अब मैं आपके साथ शेयर करूंगा, टिम डेविड। अच्छा प्लेयर है लेकिन बहुत खराब परफॉर्मेंस कर रहा है। और एक और रीजन है ना, रेगुलर ना इनको दोस्तों बॉलिंग नहीं मिल रहा है। पहले दोस्तों लास्ट ईयर इनको बिग बैश में रेगुलर बॉलिंग मिलता था और एक दो विकेट ये लेके ही जाते थे, लेकिन इधर रेगुलर इनको बॉलिंग नहीं मिल रहा है। बट मुझे लग रहा है कि यार इस पिच पे इनको बॉलिंग मिल सकता है क्योंकि यहाँ स्पिनर को अच्छा खासा हेल्प है। तो ध्यान रखना चौदह परसेंट सिलेक्शन है, हो सके तो मैं अपने फाइनल टीम में इनको अपने टीम में अपडेट भी कर लूँ, ठीक ना। टिम डेविड ध्यान रखना। एच एन बहुत सुपर प्लेयर है लेकिन यार बैटिंग ये नीचे करने आता है, तो इसलिए मैं इनको रिकमेंड नहीं करूंगा। ट्राई करना हो टिम डेविड के साथ आप जा सकते हो, ठीक ना। नीचे से एक और आपको प्लेयर खेलते हुए दिख सकते हैं दोस्तों, कार्डिमोन लास्ट मैच टोटली फ्लॉप रहे, स्टार्टिंग में ही आउट हो गए, लेकिन दोस्तों बिग बैश में ज़्यादा मैच भी नहीं खेले हैं, एक ही मैच खेले हैं और वो भी दोस्तों लास्ट मैच। खिलाड़ी तो ऐसे अच्छा है, इंग्लैंड का प्लेयर है, द हंड्रेड में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं, इसलिए इनका बिग बैश में सिलेक्शन हुआ है। जीएल में आप रोटेट कर सकते हो, ठीक ना। ये सब प्लेयर को ना जीएल में ध्यान रखना, रोटेट जरूर करना, किनके साथ, तो जिनका हाई सिलेक्शन है उनके साथ। और मैंने ऑलरेडी आपको दो ऑप्शन दे दिया है जिनका हाई सिलेक्शन है बट उन पे आप रिस्क ले सकते हो। आ जाइए ऑलराउंडर सेक्शन, डैनियल सैम को रख लो यार, कैप्टन के लिए बेस्ट ऑप्शन है। चार ओवर का बॉलिंग और कमाल का बैटिंग करके देगा। इस पिच पे इनका बहुत अच्छा रिकॉर्ड है, हेड टू हेड रिकॉर्ड भी बहुत अच्छा है। इनके साथ कोई आपको छेड़खानी नहीं करना प्लीज।
फिर नीचे आइए, सी जॉर्डन मैं रख रहा हूँ, ठीक ना। जॉर्डन को मैं रख रहा हूँ क्योंकि इस पिच पे इनका अच्छा रिकॉर्ड है और मेरे को लग रहा है कि इस पिच पे ये अच्छा बॉलिंग कर सकते हैं, विकेट भी ले सकते हैं, क्योंकि स्लो विकेट रहता है थोड़ा सा दोस्तों, और स्लो विकेट पे जॉर्डन अच्छा करते हैं। फिर नीचे आइएगा सी ग्रीन मैं अभी नहीं रख रहा हूँ, लेकिन ट्राई कर सकते हो। क्यों ट्राई कर सकते हो मैं वो बता देता हूँ। रीजन दोस्तों नंबर वन, इनका ना इस वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड है, हेड टू हेड बहुत अच्छा रिकॉर्ड नहीं है, लेकिन इस वेन्यू पे that means इस पिच पे अच्छा करते हैं और लास्ट मैच में भी भाई ने अच्छा बॉलिंग किया था और बैटिंग बैकअप भी आपको दे के गए थे। तो ध्यान रखना सिडनी थंडर के यदि आप टॉप ऑर्डर बैट्समैन एकदम नहीं रख रहे हो, इनके दोनों ओपनर को नहीं रख रहे हो, वहाँ पे C Green game changer pick बन सकता है, सिलेक्शन भी हाई जा रहा है, ठीक ना। एन चौधरी बॉलिंग यार कर नहीं रहे हैं, ठीक ना, मैं नहीं ट्राई कर रहा हूँ एन चौधरी को। सी एंडरसन को भी मैं नहीं बैक कर रहा हूँ क्योंकि बहुत अच्छा इनका परफॉर्मेंस रहा नहीं है। फर्स्ट मैच बहुत अच्छा किए थे बट उसके बाद से टोटली फ्लॉप जा रहे हैं, ठीक ना। ट्राई करना हो, सी ग्रीन आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन बन सकते हैं। आ जाइए बॉलिंग सेशन, जेट खान दोस्तों खेलेंगे नहीं, डायरेक्ट साइड करो। टी संगा एक गेम चेंजर ऑप्शन बन सकता है, ध्यान रखना टी संगा इस वेन्यू पे अच्छा रिकॉर्ड रखता है और इस वेन्यू पे स्पिनर को हेल्प भी है, इसलिए मैंने इनको बैक किया है। नीचे से नाथन एलिस आर मैड्रिड तो मेरे टीम में डेफिनेटली रहेंगे, ये दोनों को मैंने ऑलरेडी आपको भी बोला है रखने के लिए। क्यों? क्योंकि दोस्तों हॉर्बर्ट की टीम के ना ये दोनों गेम चेंजर बॉलर है, दोनों ही इंपॉर्टेंट बॉलर है। नाथन एलिस डेथ में बॉलिंग करेंगे, रियार मैड्रिड दो ओवर पावर प्ले में और दो ओवर दोस्तों डेथ में, और लास्ट मैच में ही भाई ने करदा बॉलिंग किया था मेलबर्न स्टार के अगेंस्ट। ये नीचे जो एक नाम दिख रहा है ये आपको पी डॉली, ये दोस्तों मेरा आज का ट्रॉम कार्ड प्लेयर है। ज़्यादा ट्रॉम कार्ड प्लेयर दोस्तों इस मैच में है भी नहीं और उसमें मैं इनको ट्रॉम कार्ड बना रहा हूँ। रीजन मैं बताता हूँ क्यों। भाई ने दोस्तों इस वेन्यू पे बेस्ट परफॉर्मेंस किया है, एक तो ये reason. Head to head record दोस्तों इनका बहुत सॉलिड है और साथ ही साथ टूर्नामेंट में भी अच्छा करके आ रहा है। आप बोलोगे यार लास्ट मैच में तो कुछ इनको मिला ही नहीं है, तो भाई बॉलिंग ही नहीं ना किए। लास्ट मैच ना बारिश की वजह से दोस्तों छः ओवर का हुआ, जिससे दोस्तों इनको बॉलिंग मिला नहीं और लास्ट मैच में इन्होंने कुछ खास नहीं किया, लेकिन उससे पहले वाले मैच में दो विकेट लेके आ रहे हैं। तो ध्यान रखना गेम चेंजर बॉलर रहेगा, मैं इनको जरूर बैक कर रहा हूँ, ठीक ना। पेंसिल एंड्रू बहुत अच्छा तो परफॉर्मेंस रहा नहीं है, ट्राई करना हो दोस्तों जीएल में कर सकते हो। एल हैचर और दोस्तों एमसी डेव, देखो दोस्तों ये दोनों प्लेयर में ना यदि मुझसे पूछोगे कौन बेस्ट है और इस मैच में कौन स्पेशली बेस्ट हो सकता है तो एल हैचर हो सकते हैं। चार परसेंट सिलेक्शन है जीएल में, आप जरूर इनको ट्राई कर सकते हो। जी संधू मे भी इनको पावर प्ले में इस मैच में विकेट ना मिले क्योंकि सामने जो टीम है बहुत सॉलिड टीम है और स्पेशली उनके ओपनर, तो यदि इनको विकेट मिलता भी है ना इस मैच में तो डेथ में मिलने का हाई चांस मेरे को लग रहा है। तो यदि टी एच यू की टीम दोस्तों बॉलिंग फर्स्ट करती है ट्राई करना, बॉलिंग सेकेंड करे ड्रॉप कर देना, ठीक ना। बॉलिंग फर्स्ट में ट्राई कर सकते हो, क्यों? क्योंकि ऐसे में ये डेथ में बॉलिंग करते हैं। ओवरऑल दोस्तों हम लोग का प्रेडिक्शन यही रहेगा। वीडियो में दोस्तों आगे बढ़ने से पहले दोस्तों I hope आप लोग बीबीएल स्पोर्ट्स बाजी पे प्ले कर रहे होंगे, नहीं कर रहे हो दोस्तों तो अभी से भी ट्राई कर लो, क्योंकि देखो यहाँ पे ना 20 लाख का दोस्तों लीडर बोर्ड ना ऑलरेडी लाइव हो चुका है, जो दोस्तों आपका चलेगा कब तक, तो दोस्तों बीबीएल का जो फाइनल मैच रहेगा 24 जनवरी तब तक। और देखो दोस्तों सिर्फ बीबीएल नहीं, आप देखो तो मैं आपको स्पोर्ट्स बाजी का टी टेन का भी टीम्स देता हूँ। और स्पोर्ट्स बाजी पे क्यों खेलना चाहिए दोस्तों, देखो सबसे पहले ना एक तो बहुत पुराना ऐप है, ट्रस्टेड ऐप है, ब्रांड एम्बेसडर दोस्तों इसके राशिद खान है, तो आप ऐसे भी दोस्तों ट्रस्ट कर सकते हो। साथ ही साथ कोई जीएसटी फी भी आपको नहीं देना है, जितना डिपॉजिट करोगे सभी अमाउंट आपके वैलेट पे आएगा। यदि दोस्तों आप फर्स्ट टाइम यहाँ पे सौ रुपया डिपॉजिट करते हो तो एक और बेनिफिट मिल जाएगा। ये जो आपको दस रुपया वाला कॉन्टेस्ट दिख रहा है ना, जो आज के भी मैच में, वो आप फ्री में ज्वाइन कर सकते हो। कोई आपको यहाँ पे जो दस रुपया दिख रहा है कोई नहीं देना है। That means deposit भी करो, जीएसटी भी नहीं और फ्री में कॉन्टेस्ट ज्वाइन। एक और एडवांटेज बताता हूँ, आप यहाँ पे फर्स्ट टाइम 500 या 500 से ऊपर का डिपॉजिट करते हो ना, तो यहाँ का दोस्तों जो सबसे बड़ा वाला ग्रैंड लीग है उनचालीस रुपया वाला, आज के ही मैच में आपको ये भी मिल जाएगा। वो आप जानते हो फ्री में ज्वाइन कर सकते हो, कोई पैसा नहीं देना। इतना सारा एडवांटेज दोस्तों आपको कहाँ मिलेगा, तो स्पोर्ट्स बाजी पे मिलेगा। तो भाई लोग अभी तक डाउनलोड नहीं किया तो कर लो।
और एक और एडवांटेज दोस्तों मैं स्पोर्ट्स बाजी का आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। दोस्तों ये जो मैच है हॉर्बर्ट और सिडनी वाला, इसमें देखो स्पोर्ट्स बाजी ना एक ऐसा ऐप है जहाँ पे ना आप फैंटेसी तो प्ले कर ही सकते हैं, साथ ही साथ स्टैट्स प्रो भी प्ले कर सकते हैं और स्टॉक्स भी प्ले कर सकते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं स्टैट्स प्रो। देखो दोस्तों स्टैट्स प्रो में ना यहाँ पे आपसे बहुत सारा क्वेश्चन पूछा जाता है, जो क्वेश्चन आपको सॉलिड लगे, सही लगे, उस क्वेश्चन को सेलेक्ट करके प्ले नाउ पे क्लिक करके आप प्ले कर सकते हैं। जैसे मैं फर्स्ट क्वेश्चन लेता हूँ, ठीक ना, पूछा गया है क्या ये मैच हॉर्बर्ट की टीम विन करेगी सिडनी थंडर के अगेंस्ट। मैंने क्या वीडियो में प्रेडिक्शन दिया है, हॉर्बर्ट की टीम स्ट्रांग है, विन करेगी। तो हम लोग प्ले नाउ पे क्लिक करेंगे, ठीक ना, और बस यहाँ पे ट्रू पे ही रखेंगे। यदि आपको लगता है हॉर्बर्ट की टीम हार जाएगी तो यहाँ पे आप फॉल्स पे भी जा सकते हैं, ठीक ना। मैं ट्रू पे जा रहा हूँ। उसके बाद इसको आप जैसे आगे पीछे करोगे, जो भी आपका बजट होगा आप इसके अकॉर्डिंग अपना सेलेक्ट कर सकते हैं और यहाँ भी प्ले कर सकते हैं। तो इतना सारा एडवांटेज तो भाई लोग स्पोर्ट्स बाजी पे ही मिलेगा। तो जिन भाइयों ने अभी तक डाउनलोड नहीं किया स्पोर्ट्स बाजी ऐप को, इसका लिंक आपको नीचे ही डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा, चाहिए डाउनलोड कीजिए। और जब भी लॉगिन करते हैं ना तो रेफरल कोड शर्मा जी जरूर यूज़ कीजिएगा, S H A R M A और दो सौ जी, ठीक ना, शर्मा जी जरूर यूज़ कर लीजिएगा, जिससे जो डिपॉजिट ऑफर मैंने बताया उसका लाभ आप डायरेक्ट ले पाओ।
अब बात कर ले दोस्तों इस मैच के रिगार्डिंग कैप्टन बीसी ऑप्शन। तो कैप्टन के लिए तो दोस्तों यार मैं ही सोचो, सिंपल जाओ दोस्तों डेनियल सैम को कर लो, बेस्ट है, ठीक ना, सब चीज़ इनका बेस्ट है, हेड टू हेड रिकॉर्ड भी, वेन्यू पे भी, रिसेंट मैचों में भी सब चीज़ बेस्ट है, तो फिर बेस्ट को ही हम लोग करेंगे। वाइस कैप्टन में थोड़ा सा सोच लीजिए, देखिए वाइस कैप्टन के लिए ना एम्बेट को भी आप ट्राई कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन दोस्तों आप क्या कर सकते हो, नीचे से एम राइट पे जीएल में आप जरूर रिस्क लेना, ठीक ना, जीएल में गेम चेंजर पिक बन सकता है। और बॉलिंग सेक्शन से स्पेशली इस पिच पे नाथन एलिस पे जरूर भरोसा रखना, ठीक ना, दो तीन विकेट आपको लेता हुआ दिख सकता है ये प्लेयर।
मैं अभी के लिए डेनियल सैम कैप्टन और वाइस कैप्टन दोस्तों मैथ्यू वेड गया हूँ और आप लोग भी अभी के लिए इस टीम का स्क्रीनशॉट ले लीजिए, कॉन्टेस्ट ज्वाइन करके रखिए सेम टीम से, कोई चेंजेस करना होगा इस टीम में, कोई प्लेयर नहीं खेलता है, कोई नहीं, बस आप लोग टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पे मैं आपको फिर से फाइनल अपडेट भी दे दूंगा, ठीक ना। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको नीचे ही डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दे, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। तो फिर मिलते हैं हम लोग आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.